नमस्कार everyone, OP sir study point में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक बहुत ही खास video लेकर आए हैं। यह video उन विद्यार्थियों के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जिन्होंने rajasthan state open school के अंदर दसवीं या बारहवीं कक्षा के अंदर फॉर्म फिलअप किया है। वे बच्चे तैयारी कर रहे होंगे और एग्ज़ाम का वेट कर रहे होंगे। लगभग इनकी एग्ज़ाम अप्रैल माह में होती है, परंतु उनके लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण खबर सामने आई है। इन बच्चों ने अपना जो फॉर्म भरा था वो इकतीस अक्टूबर जिसकी लास्ट डेट थी, परंतु अब उन्हें अपने इस फॉर्म को S S O I D से मैप करना है। अपने आवेदन फॉर्म को S S O I D से मैप करना ज़रूरी है और ये उनको S S O I D से मैपिंग करने की जो लास्ट डेट है वो उनतीस जनवरी है। अगर उनतीस जनवरी तक वह अपने आवेदन को S S O I D से मैप नहीं करते तो फिर उनका आवेदन निरस्त हो जाएगा। तो इसलिए काफ़ी महत्वपूर्ण खबर है, इस पर ज़रूर ध्यान देवे। देखिए क्या लिखा है इसमें, जो महत्वपूर्ण बात है वो मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर लिखा है देखिए कि इसके लिए समय कितना दिया है। देखिए, rajasthan state open school ने आवेदन की प्रक्रिया पूरी होने के करीब ढाई महीने बाद अब दसवीं और बारहवीं तक के विद्यार्थियों के लिए S S O I D से मैपिंग जरूरी की है। परीक्षा आवेदन फॉर्म की S S O I D से मैप नहीं करने की स्थिति में आवेदन निरस्त हो सकता है। This is very very important. इसके लिए Rsos ने परीक्षार्थियों को उनतीस जनवरी तक का समय दिया है। इस दिन तक सभी परीक्षार्थियों को अपने आवेदन form S S O I D से मैप करना जरूरी है। तो ये बात बहुत महत्वपूर्ण है, सभी बच्चे ध्यान देवें और समय रहते अपने आवेदन को S S O I D से मैप कर लें। धन्यवाद।